आज है 2 सितंबर और आज का मोस्ट Important current affair लेकर आया हूँ। आज का PDF नीचे डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड कर सकते हैं और लास्ट में दो क्विज करूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में हैट्रिक विकेट लेने वाले कौन से भारतीय गेंदबाज बन गए हैं? ये भारत के तीसरे गेंदबाज बन गए हैं जिन्होंने टेस्ट क्रिकेट में हैट्रिक विकेट लिया है। इसके पहले हरभजन सिंह और इरफान पठान ये उपलब्धि हासिल कर चुके हैं। हरभजन सिंह 2001 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ और इरफान पठान 2006 में पाकिस्तान के खिलाफ टेस्ट क्रिकेट में हैट्रिक विकेट लिए हुए थे। और हाल ही में जसप्रीत बुमराह वेस्ट इंडीज के खिलाफ हैट्रिक विकेट लिए हैं। यानी अब तक भारत के कुल तीन गेंदबाज ही ऐसे हो पाए हैं जिन्होंने टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में हैट्रिक विकेट लिया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यातायात के नए नियमों के अनुसार अब नाबालिग द्वारा गाड़ी चलाने पर अभिभावक को कितना रुपये का जुर्माना भरना होगा? तो अगर कोई नाबालिग गाड़ी चलाता है तो उसके अभिभावक के ऊपर पच्चीस हज़ार रुपये का जुर्माने का प्रावधान किया गया है। वहीं अगर कोई बिना लाइसेंस का गाड़ी चलाता है तो पाँच हज़ार रुपये का जुर्माना और बिना हेलमेट के गाड़ी चलाने पर एक हज़ार रुपये का जुर्माने का प्रावधान किया गया है। वहीं अगर कोई शराब पीकर गाड़ी चलाता है तो दस हज़ार रुपया और इमरजेंसी वाहनों जैसे कि एम्बुलेंस या फिर फायर ब्रिगेड को रास्ता नहीं देने पर दस हज़ार रुपये का जुर्माने का प्रावधान किया गया है नए यातायात नियम में। अगला क्वेश्चन है, एलावेनिल वलारिवन ने रियो डी जेनेरियो में आयोजित सीनियर शूटिंग वर्ल्ड कप 2019 में महिलाओं की कितने मीटर एयर राइफल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है? यहाँ पे स्वर्ण ऐड कर लीजिएगा, इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है यानी गोल्ड मेडल। तो इन्होंने 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है और इस तरह से यह उपलब्धि हासिल करने वाली भारत की तीसरी निशानेबाज बन गई हैं। इनके पहले अपूर्वी चंदेला तथा अंजलि भागवत ने यह उपलब्धि हासिल की थी। ठीक है, इसी वर्ल्ड कप में भारत के अभिषेक वर्मा ने भी 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। ठीक है, अभिषेक वर्मा हरियाणा के हैं, वहीं एलावेनिल वलारिवन ये तमिलनाडु की हैं। ठीक है, रियो डी जेनेरियो ये शहर किस देश में है? ब्राजील में है। ठीक है, 2016 में रियो डी जेनेरियो में ही ओलंपिक खेलों का आयोजन किया गया था। नेक्स्ट नेक्स्ट आपदा प्रतिरोधी संरचना के लिए अंतर्राष्ट्रीय गठबंधन किस शहर में स्थापित किया जाएगा? तो नई दिल्ली में स्थापित किया जाएगा। ऑप्शन ए सही उत्तर है। हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इसकी मंजूरी दे दी है।
आपदा प्रतिरोधी संरचना के लिए अंतर्राष्ट्रीय गठबंधन यानी CDRI, इसका इंग्लिश में फुल फॉर्म क्या होगा नीचे लिखा हूं, देख लीजिए, international coalition for disaster resilient infrastructure. ठीक है, तो नई दिल्ली में इसकी स्थापना की जाएगी। चलिए दिल्ली के बारे में जान लेते हैं। दिल्ली भारत का केंद्र शासित प्रदेश है, दो राज्यों से सीमा टच करती है, हरियाणा और उत्तर प्रदेश। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल, लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं अनिल बैजल। साक्षरता दर है छियासी दशमलव दो एक प्रतिशत, लिंगानुपात है आठ सौ अड़सठ। ये सभी आंकड़े 2011 के जनगणना के अनुसार हैं। मुख्य न्यायाधीश हैं DN Patel. Lok Sabha seat सात, राज्यसभा सीट तीन, विधानसभा सीट सत्तर, जिलों की संख्या ग्यारह है। यहाँ का राजकीय पक्षी है गौरैया। अगला क्वेश्चन है, 23 सितंबर को संयुक्त राष्ट्र जलवायु शिखर सम्मेलन 2019 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? इसका आयोजन किया जाएगा न्यूयॉर्क में। ठीक है, न्यूयॉर्क अमेरिका का एक शहर है और संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय भी न्यूयॉर्क में ही है। ठीक है, तो 23 सितंबर 2019 को संयुक्त राष्ट्र जलवायु शिखर सम्मेलन का आयोजन न्यूयॉर्क में किया जाएगा और इस सम्मेलन में भाग लेने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अमेरिका के दौरे पर जाएंगे। यहाँ पे हम यूनाइटेड नेशन का बात किए हैं, इसके बारे में जान लीजिए। यूनाइटेड नेशन, इसकी स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को। 24 अक्टूबर को हर वर्ष संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया जाता है, ध्यान में रखिए। मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। आधिकारिक भाषाएं छः हैं। कौन कौन सी? अरबी, चाइनीज, इंग्लिश, फ्रेंच, रशियन तथा स्पेनिश। सदस्य देशों की संख्या एक सौ तिरानवे है। वर्तमान में महासचिव हैं एंटोनियो गुटेरेस। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में HRD मंत्रालय ने देश भर के 15 लाख स्कूलों को लिंक करके किस नाम से एक स्कूली शिक्षा पोर्टल लॉन्च किया है? तो हाल ही में HRD मंत्रालय ने शगुन नामक एक स्कूली शिक्षा पोर्टल लॉन्च किया है। ऑप्शन बी सही उत्तर है। HRD मंत्रालय यानी मानव संसाधन विकास मंत्रालय। इस मंत्रालय के मंत्री कौन है वर्तमान में? रमेश पोखरियाल निशंक। नेक्स्ट, हाल ही में किस बैंक के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी पार्थ सारथी मुखर्जी ने इस्तीफा दे दिया है? तो ये लक्ष्मी विलास बैंक के managing director and chief executive officer थे और हाल ही में इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। लक्ष्मी विलास बैंक, इसकी स्थापना 1926 में की गई थी। हेडक्वार्टर चेन्नई में है और इसका टैगलाइन है इस बैंक का, कई बार टैगलाइन पूछ ले रहा है आजकल, the changing face of prosperity. ठीक है, तो ध्यान में रखिएगा।
अगला क्वेश्चन है, एक सितंबर को संपन्न पांचवां अंतर्राष्ट्रीय एक्वा एक्वेरिया इंडिया 2019 का आयोजन किस शहर में किया गया था? इसका आयोजन किया गया था हैदराबाद में। 30 अगस्त से लेकर 1 सितंबर तक इसका आयोजन किया गया था। 30 अगस्त को इस कॉन्फ्रेंस का उद्घाटन किए थे उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू और इस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया था समुद्री उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण ने। ठीक है, तो मत्स्य पालन और उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए इस तरह का कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया जाता है और इस तरह से ये पांचवा संस्करण था, ध्यान में रखिए। यहाँ पे हम समुद्री उत्पाद का बात कर लिए तो यहाँ से दो पॉइंट ध्यान में रखिएगा। 2018-19 में भारत ने 7 बिलियन डॉलर का समुद्री उत्पाद का निर्यात किया। दूसरा पॉइंट है, समुद्री उत्पाद निर्यात के मामले में भारत विश्व में दूसरे स्थान पर है। अगला क्वेश्चन है, स्टार्टअप से संबंधित शिकायतों के निवारण के लिए किस संस्था ने पांच सदस्यीय विशेष स्टार्टअप सेल का गठन किया है? तो हाल ही में केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड ने स्टार्टअप से संबंधित शिकायतों के निवारण के लिए विशेष स्टार्टअप सेल का गठन किया है। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के बारे में जान लीजिए, यानी CBDT, इंग्लिश में central board of direct tax. इसका गठन किया गया था 1944 में। वर्तमान में चेयरमैन है प्रमोद चंद्र मोदी। CBDT किस मंत्रालय के अधीन आता है? केंद्रीय वित्त मंत्रालय। वर्तमान में वित्त मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमन। और फ्रेंड्स, आने वाले एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए हमने दो E-Book तैयार किया है, एक सामान्य विज्ञान का और एक करंट अफेयर का। सामान्य विज्ञान का 1500 क्वेश्चन है जो कि लूसेंट के किताब से सेलेक्ट किया गया है। वहीं करंट अफेयर में जनवरी से लेकर अगस्त तक का टॉप करंट अफेयर का 800 MCQs तैयार किया गया है। कुछ लोग सैंपल मांग रहे थे, मैं आप लोगों को सैंपल दिखा देता हूं दोनों E-Book का। तो ये रहा करंट अफेयर का E-Book. जनवरी से लेकर अगस्त तक के टॉप करंट अफेयर कवर किए गए हैं। टोटल 800 MCQs हैं 8 महीने के। हर एक माह से 100 MCQs लिए गए हैं। सारे टॉप लेवल के क्वेश्चन हैं। इस E-Book में सरकारी योजनाएं, पुरस्कार एवं सम्मान, खेल, पुस्तक एवं लेखक, महत्वपूर्ण नियुक्तियां, सूचकांक, आर्थिक परिदृश्य और अन्य क्षेत्रों से क्वेश्चन तैयार किए गए हैं। और इस तरह से आपको क्वेश्चन देखने को मिलता है। नीचे आंसर लिखा गया है, साथ में मार्क इसलिए नहीं किया गया है ताकि आपको दिक्कत ना हो। ठीक है, आप इस तरह से आराम से पढ़िए। आप क्वेश्चन का आंसर गेस भी कर सकते हैं, बाद में लास्ट में आंसर भी देख सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से सारे क्वेश्चन जो हैं Objective टाइप हैं। टोटल 800 क्वेश्चन है। तो ये रहा करंट अफेयर का E-Book. अब चलिए साइंस का E-Book कैसा वो दिखा देता हूँ।
तो ये रहा साइंस का E-Book. इसमें बायोलॉजी से 500, केमिस्ट्री से 500, फिजिक्स से 500 और फ्री में आपको कम्प्यूटर gk के 500 क्वेश्चन दिए जा रहे हैं, यानी टोटल 2000 क्वेश्चन प्रोवाइड किए जा रहे हैं मात्र पैंतीस रुपये में। सारे क्वेश्चन One Liner हैं और सभी क्वेश्चन जो सामान्य विज्ञान के क्वेश्चन हैं ल्यूसेंट की किताब से कवर किए गए हैं और कम्प्यूटर gk का क्वेश्चन अलग अलग बुक से सेलेक्ट किया गया है, ठीक है। और सभी क्वेश्चन जो भी आपको सामान्य विज्ञान के क्वेश्चन मिलेंगे सभी सीरियल वाइज मिलेंगे, यानी एक लाइन से मिलेंगे। यानी जिस टॉपिक के बारे में हम बात कर रहे हैं उससे रिलेटेड आपको पाँच से छः क्वेश्चन मिल ही जाएगा कैसे भी। तो इस तरह से सारे क्वेश्चन तैयार किए गए हैं, ठीक है। तो 500 500 क्वेश्चन करके हैं। आप इन सभी 2000 क्वेश्चन को आप 20 दिन में ख़त्म कर सकते हैं। एक दिन में अगर 100 क्वेश्चन भी आप पढ़ेंगे अच्छे से तो 20 दिन में आप इसे ख़त्म कर दीजिएगा। तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, बहुत मेहनत से ये सारे E-Book तैयार किए गए हैं आपके हेल्प के लिए। आने वाले समय में RRB, एनटीपीसी, ग्रुप डी का एग्जाम है, उसके लिए आपको हेल्प कर सकते हैं ये सारा E-Book. और सामान्य विज्ञान का जो ये क्वेश्चन है बेसिक से लेकर सभी टाइप के क्वेश्चन इसमें कवर किए गए हैं, तो आप इसे ज़रूर डाउनलोड करना। और Download Charges जो है बहुत ही कम रखा गया है, जिससे कि सभी स्टूडेंट्स इसे डाउनलोड कर सकते हैं। अब चलिए अपना क्वेश्चन देखते हैं। आरबीआई के रिपोर्ट के अनुसार 2018-19 में भारतीय अर्थव्यवस्था में नोटों का परिचालन कितना प्रतिशत बढ़कर 21.1 ट्रिलियन रुपया हुआ है? तो 17 प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है नोटों के परिचालन में। और इस तरह से वित्त वर्ष 2018-19 में 21.1 ट्रिलियन रुपया का परिचालन हुआ है पूरे भारत में। अब चलिए आरबीआई के बारे में जान लीजिए। आरबीआई का गठन कब हुआ था? 1 अप्रैल 1935 को। राष्ट्रीयकरण यानी नेशनलाइजेशन हुआ था 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। हेडक्वार्टर मुंबई में है। वर्तमान में गवर्नर है शक्तिकांत दास और वर्तमान में तीन उप गवर्नर हैं यानी डिप्यूटी गवर्नर। कौन कौन है? एन विश्वनाथन, बीपी कानूनगो तथा महेश कुमार जैन। तो ये था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब चलिए लास्ट वीडियो का आंसर बता देता हूँ। पहला क्वेश्चन था, लियोनेल आइजीमिया किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? सभी लोगों ने आंसर सही दिया था, ये नाउरू के नए राष्ट्रपति बने हैं। दूसरा क्वेश्चन था, अठारह सौ इक्यावन में रस्त गुफ्तार नामक समाचार पत्रिका की स्थापना किसने की थी? इसका आंसर कुछ लोगों ने गलत दिया था, सही आंसर था दादा भाई नौरोजी। इन्होंने ही अठारह सौ इक्यावन में रस्त गुफ्तार नामक समाचार पत्रिका की स्थापना की थी। अब आज का क्विज करता हूं जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। पहला क्वेश्चन है, इंडिया रिसर्च एंड रेटिंग्स ने वित्त वर्ष 2019-20 के लिए भारत की विकास दर के पूर्वानुमान को 7.3% से घटाकर कितना कर दिया है? दूसरा क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? दोनों क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट में लिख दीजिए और जो लोग पहली बार हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि ऐसे ही Daily Current Affairs का वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहेगा।